नमस्कार दोस्तों, PCS पार्ट साला में आफ़ी का स्वागत है आज के वीडियो में हम चर्चा यह करेंगे कि TGT-PGT Mathematics की तयारी कैसे करा है चाहे आपका GIC-PGT हो, या फिर UP-TGT-PGT हो या फिर आपका NBS, KBS, BSSB में TGT-PGT हो या फिर अधर इस्टेट जो है, बिहार है, जारखंड है, रारस्थान है, चत्रिस गड़ है वहाँ जो TGT-PGT Mathematics है, उसकी तयारी कैसे करा है कुल मिलाकर गडित में प्रवक्ता के लिए और प्रसिछित असनातक मतलब TGT की तयारी कैसे करा है, यही आज का विशह है और इसमें ऐसा नहीं है कि इसमें UP, TGT-PGT के बारे में बोल ला हूँ या जियाए C-PGT के बारे में बोल ला हूँ तो बाकी नहीं है देखे, आज के वीडियो में बिस्त्री चर्चा करेंगे कि कहां से प्रशन उठाए जाते हैं और अलग जैसे NBS हो या फिर KBS हो या फिर UP, UP में जो TGT-PGT है या जियाए C-PGT है, UP, TGT-PGT और GIC-PGT किस प्रकार से NBS और KBS, DBS असमें से भिन हो जाती है, इसकी भी चर्चा होगी तो देखे दोस्तों, यही मैं बताना चाहता हूँ आज के वीडियो में कि गडित की तयारी प्रवक्ता के लिए प्रसिचित असनातक के लिए कैसे करा है तो देखे दोस्तों, जहां तक इस समय बात है, तो इस समय NBS के लिए या फिर KBS के लिए वेकंसी नहीं है अभी NBS या KBS के लिए वेकंसी नहीं आई है, लेकिन KBS के लिए उमीद है कि KBS के लिए फरवरी या मार्च 2021 में फरवरी या मार्च 2021 कुल मलाकर एक दो महिने में KBS में अच्छी खासी भरती देखने को मिल सकती है लेकिन ततकाल में जो भरती आपके सामने है वो सामने है UPTGT PGT की और GIC PGT की और DSSB में भी हो सकता है कि हटा 10-15 दिन के अंदर DSSB में भी 32 के करीब प्रवक्ता की सीटे निकलने वाली है तो यही कुल मिलाकर इस समय वरतमान समय में यही भरतियां है तो आज के वीडियो में हम चर्चा Mathematics की करेंगे वैसे तो मैं सोसल की बहुत सारी सब्डेट के बारे में वीडियो बना चुका हूँ तो उसकी तयारी कैसे करिए लेकिन आज का भी सही है कि प्रवक्ता के लिए प्रस्चित अशनातर गड़त की तयारी कैसे करा है तो देखे दोस्तों जहां तक बात है GIC PGT की या फिर UPT GT PGT की तो यह थोड़ा भिन हो जाता है इसमें जो विशावस्तु पुछता है इसमें जो प्रस्चन पुछेंगे वह NBS, KBS, DSSV के मुकाबले थोड़े सरल होंगे याद रखेगा NBS, KBS, DSSV के मुकाबले थोड़े बहुत सरल होते हैं थोड़े बहुत नहीं जादा बहुत सरल होते हैं जादा सरल होते हैं अगर UPT GT PGT या फिर GIC PGT मलब UP में जो परिछाएं आयो जी तो यह प्रवक्ता की वह NBS, KBS के मुकाबले थोड़ी सरल होती है देखे लेकिन अब यहाँ पर बात करेंगे GIC PGT की या फिर UPT GT PGT में जो मैथमेटिस है उसकी त्यारी कैसे रिए तो देखे दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दू कि यहाँ पर उत्तरफदेस बोर्ड का जो आपका books है उसको आप follow करें सबसे पहले गड़ित की त्यारी करने वाले कच्छा 6 से लेकर अगर आप गड़ित की त्यारी करें है प्रवक्ता का प्रवक्ता की त्यारी करें तो आपने MSC किया है और उसके बाद MSC आपने अच्छा खासा किया है तो आप सको पता है कि वहाँ गड़ित की तियारी के लिए आप कच्छा 6 से लेकर 12 तक जो गड़ित के उस तक है उनको आप देखिए सबसे पहले आप उनको देखिए उनको हल करना से किए उसमें जो फैक्ट दियेगा है उसमें जो जो भी सुत्र दिय आपको हल करना है और उसके लिए भी मैं आप लोग को बताया था कि कौन सा प्रेक्टिस सेट आप लोगों के लिए बहुत ही मतपूर है एक पुस्तक आती है गरवाल पुब्लिकेशन की अगरवाल पुब्लिकेशन ने प्रवक्ता चेन परिच्छा का अलग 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 सब्जेट का इस्ट्री का जोगर्पी का पॉलिटी का एकनॉमी का वैसे ही गड़ित का भी material है गड़ित का practice येट है प्रवक्ता चन परिच्छा के लिए और हमारे ख्याल से उन्होंने उसमें प्रवक्ता चन परिच्छा का जो गड़ित का material है अगरवाल परिच्छाओं का उसमें लिखा वह आपका उत्तरपतेश TGT PGT के लिए या फिर GIC PGT के लिए बहुत ही महत्पुड और योगी सावित हो सकता है तो आप कम से कम देखिए पहला कार आप कारे यह करिए कि क्लास 6 से लेकर 12 तक जो भी आपने अब तक ज्यान अर्जित किया है जो भी आपके पास ज्यान अर्जित है उसका अप्रयोग करें कुल मिलाकर कच्छा 6 से लेकर 12 तक की कुस्तकों को बारी बारी दिवाइच करें बारी बारी देखें उसमें जोग भी कुछ किया है क्योंकि वहां से भी प्रशन उठाए जाते हैं क्यों बोल नहां हूं बहुत सारे लोग कहेंगे आपको कि आप 11 बारा उठाए कि वहल क्लास 6 और 11 और 12 को ही आप फालो करिये लेकिन मैं क्लास 6 से ले इसले खाराओ कि आपका बेस मदबूत हो जाएगा जब आप कच्छा 6 से सिखेंगे फिर कच्छा 7 से सिखेंगे इस तर इसमें जो भी कुछ है आपका आपना समर्व जानते हैं उसमें जो भी कुछ सुतर दिये गाएगा या पर जो भी कुछ प्रशन है उसको हल करना है क्लमिलाकर जो इसको ली सिखेंगे रबारत तक उसके लिए 2-3 गंड़ा आप अलग समय निकाल ला है और ए प्रैक्टिसट एपको हल करना गर्वाल परिच्छा का बहुत हम्जट है उस में टिए लिखा थीयद अहला कि व्युठ यह प्रश्ण ओकर मतलब कि देश में जितनी भी PGT परिच्छा है अहत्य हों लेकिन मैं ढहरा तक देखता हूं वह enrollate प्रविर्ति का है तो सरल प्रविति का जो प्रश्न है वह GIC PGT के लिए या फिर UPT GT PGT के लिए बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है तो देखे दोस्तों आपको एक काम करना है कि कम से कम बाकी काम कर पाईए या मत कर पाईए लेकिन एक प्रेक्टिस सेट आपको हमेशा हल कर करना है प्रति दीन यह आप प्रड़ करना है एक प्रेक्टिस सेट आपको देखना है यह यह बात और बता दो यहाँ पर आप लोगोंको लिए अपर्चुनिटी यह है गडित वालों के लिए गडित की जो सीटे है बहुत जादे है सोशल के सब्जेट से तुलना किया जाए तो गड़ित की जो सीट है वह बहुत ही अच्छी खासी है तो उसमें आप लोग अपना अच्छा प्रदस्तन कर सकते हैं तो इसलिए आप यह कार है कि वह करीग वह कर सकते हैं तो वह कर ले सकते हैं और eek ready safe आपको हमेशा दकना है इतना कार तो आपको करना है और दूसरा काम बता दू आपको कि घटना चकर की एक बुक आए हुई है घटना चकर अलग अलग सब्जेट का बुक निकाला हुआ है जो 20 साल का उसमें पूरा का पूरा समगर अध्यान है घटना चकर का 20 साल का कुल मिलाकर सन 2000 से लेकर सन 2000 से ले PS, KBS, DSSB, UP, बिहार, अरस्थान, चतिसगर, सभी TGT, PGT, सभी LT grade को समाहित किया गा है, पुल मिलाकर 20 साल तक का, और इसलिए बहुत ही मधपूर हो सकता है, और अलग-अलग subject का निकाला है, तो आप लोग गडित का घटना चेकर का book ले लिजेगा, गडित का घटना चेकर का TGT, PGT वाला, मास्टर वाला ये बात नहीं, कुछ में UPPSC वाले प्रशन आया होगे, वह वाला नहीं चाहिए, आप TGT, PGT और LT grade के प्रशन रहेंगे, और हर संस्था का होगा, NBS का, KBS का, Central और State सभी का TGT, PGT, LT grade और NET के सारे प्रशन होगे, पुल मिलाकर मोटी book होगी गटना चक्की जो 20 साल के सभी प्रशन पत्रों को समाहित करेगी, तो आपको करना क्या है, एक practice state आपको प्रतित दिन हल करना है, और जैसे ही आपका जैसे अगरवाल वाला पैसे जिश्ट किया हो, बाकी भी आप ले सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, बाकी भी देख सकते हैं, जैसे हमाली जो अगरवाल वाला 15 practice state है, तो अगर खतम हो जा रहा है, तो फिर दूसरा practice state लाइए, उसको खतम करेए, इस तरह से लगाता practice state आप हल करिए, और इक बात बता दू, और फिर उसके बाद आप घटना चक्र, घटना चक्र आप अच्छेस देख लिजेगा, कृम उसमें NBSK, KBSK, DSSBK और अधर इस्टेट में जो भी TGT, PGT के एकजाम है, चाहिए LT grade भी उसका एकजाम है, या फिर NET के एकजाम है, सारे प्रशनों का समग रधन है, मोटा घटना चक्र है, तो वह book आप ले लाएं, और उसके बाद आप लोग practice state के लिए, जो अगरवाल जो नहीं, जो कच्छा चैसे लेकर भारत तक के books है, आप उसको भी देखिए, उसको भी आप process करिये, प्रयास करिए, तो उसमें भी आप मजे के साथ पढ़िए, तो देखे छे साथ मनने का समय है, और बहुत ही अच्छा खासा तयारी आपकी हो जाएगी, तो यहाँ कार हम के GS के आने वाले है, जेनरल HD के 40 प्रशन आने वाले हैं, तो इसलिए वह टेलिग्राम बनाया गया है, टेलिग्राम का लिंक है डिस्क्रिशन में, आप लोग उसको जरू जान के लिजे का टेलिग्राम को, साथ ही साथ आप लोग को बताना चाहूँगा, कि GIC PGT जेनरल HD के PDF चाहिए, वह हमारे official evaluation number पर शमपर कर लेंगे, हमारा जो official evaluation number है, grains the description में हमारा official evaluation नमबर है, शमपर कर लीजेगा, आपको मिल जाएगा, लेकिन वह जो है चार्जेबल है वह जो है चार्जेबल है दो सो पचास उल्प्या उसका फीस है आप लोग पेमेंट करतीगेगा पेमेंट करने के बाद आपको पीडियाफ मिल लाएगा और साथ जार पांसो प्रशनों की टेसरीज है अगर आप अच्छे से देख लेंगे तो चालीस प्रशन तो उसके लिए भी आप हमारे ओफिशियल वाटस नमबर पे संपख कर लिजेगा डिस्क्रिशन में टेलीग्राम है टेलीग्राम को बिल्कुल जोइन करिएगा और जिस तरह से आज मैं घट जिस तरह से मैं आपको आज मैट्स टीजीटी पीजीटी कैसे करें बताया हूँ अगर आपका कोई भी प्रशन है किसी भी परिचा समनित तो आप प्रभी प्रशन आप पूर सकते हैं मैं उस पर भी वीडियो बना दूँगा ठीक है धन्यबद आप लोगो टेलीग्राम बिलकुल जवान करेगा टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिशन में दे दिया गया धन् कर लीजेगा लेकिन जो भी मैट्रियल है वो चार्जेबल है दोस्तों तो जो लोग सीरियस होंगे वही लोग समपर करेंगे धन्यबद आप लोगो